स्वागत है आपका aajkicharchaa में। दीपिका और शोएब जी के बेटे की तबीयत कुछ ख़राब बताई जाती है। उनको बताया गया है कि लंग्स में कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उन्हें ब्रीथिंग इश्यूज़ आ रहे हैं। सबसे पहले हम दुआ करते हैं कि वो बच्चा जो है जल्दी ही ठीक हो जाए और नॉर्मल तरीके से उनके पास आ जाए। अब बात करते हैं प्रॉब्लम की। प्रॉब्लम जो है वो लंग्स में बताई गई है। ये जो बेसिकली प्रॉब्लम होती है, ये ब्रीथिंग प्रॉब्लम जो होती है, ये न्यू बॉर्न बेबी जो बेसिकली प्री मैच्योर होते हैं ये उनमें होती है। प्रेगनेंसी साइकिल में जो बच्चा जो होता है उसका सबसे लास्ट पार्ट जो डेवलप होता है वो बेसिकली लंग्स होता है। सिक्स और सेवन मंथ के बीच में ये लंग्स डेवलप होना शुरू होता है। लंग्स के अंदर एक लिक्विड रहता है जिसे सर्फेक्टेंट बोलते हैं। ये बेसिकली जो सर्फेक्टेंट जो होता है ये काम करता है कि लंग्स को थोड़ा सा फुलाए रखता है और साथ साथ उसको कोलैप्स होने से यानी कि पिचकाने से रोकता है। इस बीमारी को मेडिकल टर्म्स में एन आर डी एस के नाम से जाना जाता है, जो बेसिकली इसकी फुल फॉर्म है new born respiratory distress syndromes कहलाता है। ये आप कहेंगे कि मैं किस तरह की बातें कर रहा हूँ और मेडिकल टर्म्स और इन सबको कैसे डिफाइन कर रहा हूँ। एक्चुअली हमारी फैमिली में भी सेम केस हुआ था। एक न्यू बॉर्न बेबी जो बेसिकली वो प्री मैच्योर हुआ था और उसके भी ब्रीथिंग इश्यूज़ थे और पता चला था, फिर डॉक्टर्स ने ये बताया कि उसके लंग्स जो है बेसिकली पूरी तरह डेवलप नहीं हुए हैं, उसकी वजह से उसको ब्रीथिंग इशू आ रहा है और उसको इंक्यूबेटर में रखा गया था, साथ साथ जो है ऑक्सीजन वगैरह दी गया था और ये सिलसिला काफ़ी दिनों तक चलता रहा था और लगने लगा था कि भाई कहीं क्या होगा। और वो भी बच्चा जो है पहला बच्चा था, तो फैमिली पूरी की पूरी डिप्रेस थी और परेशान थी कि भाई आगे ये क्या होगा। और उस टाइम में जो सारी चीज़ें थी ये ऐसी लग रही थी कि ये जो बच्चा है चूँकि ब्रीदिंग नहीं ले पा रहा है, सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो उसको फिर दोबारा से वहाँ से शिफ्ट करके बात करके एम्स में बात की गई थी और एम्स में उसका ट्रीटमेंट कराया गया था। और उसी दौरान जितने डॉक्टर्स वगैरह थे उन सब से बात हुई और उसी के आधार पे मैं ये आपको ये जानकारी सारी दे रहा हूँ। सबसे पहले तो ये कि इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं है। इस तरह की जो बीमारी होती हैं, ये लंग्स वाली जो बीमारी होती हैं, ये आराम से क्यूरेबल है और ये ठीक हो जाती हैं। काफ़ी अगर परसेंटेज की बात करें तो काफ़ी बच्चे इसमें ठीक हो जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि जितने भी प्री मैच्योर बच्चे होते हैं उनके अंदर लंग्स की ये वाली प्रॉब्लम होती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। ये केवल कुछ ही बच्चों में होती है। और इसका सबसे ज़्यादा जो ख़तरा रहता है ये ट्विंस में रहता है। ये जो ट्विंस बेबी होते हैं ना, उनमें ये प्रॉब्लम आने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। इसलिए समटाइम जो है ट्विंस बेबी होने के ऊपर डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं कि उनको उनकी प्री मैच प्री मैच्योर या कह लीजिए समय से पहले कुछ डिलीवरी करा ली जाए। तो ऐसे कंडीशंस में चांसेस होते हैं कि इस तरह की ब्रीदिंग प्रॉब्लम या फिर लंग्स की प्रॉब्लम आती है।
हमारे व्यूअर्स ने भी बहुत सारे लोगों ने ये वाली प्रॉब्लम हो सकता है फेस की हो। अल्लाह ना करे कि ऐसा आने वाले भविष्य में उनको ये वाली प्रॉब्लम फेस करनी पड़े, लेकिन जानकारी होना अच्छा रहता है, तो इसी लिहाज से मैं ये सब चीज़ें बता रहा हूँ। तो अब बात करते हैं कि इसमें फ़िक्र करने की तो बात नहीं होती, ये बीमारी जो है ठीक हो सकती है। इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं, जहाँ इसमें इंटेंसिव केयर यूनिट की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सघन देखभाल की ज़रूरत पड़ती है, वो तो चाहिए ही चाहिए क्योंकि कंडीशन सीरियस होती है। तो इसके साथ साथ जो थेरेपी दी जाती है, इसके अंदर सबसे पहले ये ऑक्सीजन थेरेपी दी जाती है, जो बेसिकली इंश्योर करती है कि जो लंग्स की ग्रोथ है और बच्चे की जो ग्रोथ है उसको पर्याप्त रूप में ऑक्सीजन वहाँ पर मिलती रहे। मेडिसिन्स के साथ में इसको क्योर करने की कोशिश की जाती है। रेयर केसेस होते हैं कि जब ये दिखाई देता है कि ये थेरेपीज़ काम नहीं कर रही हैं, मेडिसिन काम नहीं कर रही हैं, तो फिर में स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं और स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं। यस, आप कहते हैं कहेंगे कि स्टेरॉइड्स बच्चे को स्टेरॉइड्स बच्चों को भी दिए जाते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो वो कंट्रोल वे में वो स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं और वो उनको फ़ायदा पहुंचाते हैं उनके पार्ट्स को डेवलप करने के लिए या लंग्स को डेवलप करने के लिए। तो इस तरीके से इस बीमारी को क्योर किया जा सकता है। और बात करें कि कितना वक्त लगता है, तो लगभग इसमें कम से कम कम से कम एक महीने से तीन महीने का वक्त लग सकता है। हमारे वाले केस में जो सफलता थी वो जल्दी मिल गई थी और एक महीने में ही बच्चा काफ़ी हद तक ठीक हो गया था और सारी फैमिली आश्वस्त हो गई थी और खुश हो गई थी कि अब बच्चा बिल्कुल ठीक है और उसको घर लाया जा सकता है और सारी खुशियाँ मनाई जा सकती हैं। देखिए, एक महीने तक सारी खुशियाँ एकदम से रुक जाती हैं क्योंकि ये प्रॉब्लम जो होती है ये नॉर्मली तो होती नहीं है, रेयर होती है, तो लोग डर जाते हैं, घबरा जाते हैं। और जिन फैमिलीज़ में ये पहला बच्चा होता है उनके लिए तो ये बहुत ट्रोमा से कम नहीं होता। या कह कह लीजिए कि अस्पताल में अगर कोई भी बीमार है घर का, तो नेचुरली फैमिली एक ट्रोमा में तो आ ही जाती है, और जबकि ये एक थोड़ी सी सीरियस बात होती है, इसलिए और भी सब लोग ट्रोमा में रहते हैं। तो अल्लाह से दुआ करेंगे कि जल्दी ही इनका बच्चा भी ठीक हो जाए और जो भी थेरेपी इसमें डॉक्टर्स दें, जो भी वो ठीक समझेंगे वो करेंगे, या फिर हो सकता है आज कुछ और एडवांसमेंट आ गया हो, क्योंकि हम लोग जो बात कर रहे हैं, जो बेसिकली बात कर रहे हैं वो तीन से चार साल पहले की बात कर रहे हैं। तो हो सकता है मेडिकल में बहुत सारी इम्प्रूवमेंट और ये सब चीज़ें आती रहती हैं। बॉम्बे एक बहुत बड़ा सिटी है और डॉक्टर्स की कमी नहीं है और पल्मोनोलॉजिस्ट भी वहाँ पर बहुत सारे होंगे, तो नेचुरली वो एक बेस्ट ट्रीटमेंट उस बच्चे को दे रहे होंगे। तो फैमिली तो चिंता में रहेगी रहेगी जब तक जब तक कि ऐसा होगा। इसीलिए कई बार जो उसके जो कोलीग्स हैं, शोएब वगैरह के जो कोलीग्स हैं, उन सब लोगों ने बताया है कि वो थोड़े से टेंस हैं और उनको बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है बच्चे की। ख़ासतौर से ये भी बताया गया कि दीपिका भी कई बार रोई हैं इस चीज़ को लेकर कि बच्चा उनको देखने को नहीं मिल पा रहा है और वो बच्चे को छूना चाहती हैं लेकिन वो ऐसा नहीं कर पा रही हैं।
तो जल्दी ही हम उम्मीद करेंगे और अल्लाह से दुआ करेंगे कि वो बच्चा ठीक हो। और ये जो ड्यूरेशन है जो तीन महीने का है, तीन महीने की बजाय हमारी तरह से एक महीने में ही इन इनका बच्चा ठीक हो जाए और इनके पास आ जाए और फिर दोबारा से ये सब लोग उस बच्चे को फील कर सकें, टच कर सकें और उसके बाद में फिर शुरू हो सके खुशियाँ मनाने का प्रोग्राम, जो बेसिकली होना भी चाहिए। एक बच्चे का जो welcome है, वो खैर मकदम है, वो सब बहुत ही अच्छा अच्छे तरीके से होना चाहिए, क्योंकि फैमिली में अगर कोई भी नया पार्टनर आता है तो उसका welcome तो होना ही चाहिए। और ये तो वैसे भी फैमिली का फर्स्ट मेंबर है, तो इसलिए इसका welcome तो बहुत अच्छी तरह से होगा नेचुरल। साथ ही इस पॉडकास्ट के ज़रिए मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जो भी लोग गलत गलत फ़ोटोज़ लगा रहे हैं बच्चे की, हालांकि अभी कोई भी फ़ोटो रिलीज़ नहीं हुई है, कैसे रिलीज़ हो सकती है? जो मैंने कंडीशन बताई है उस कंडीशन में क्या कोई फ़ोटो खींचेगा? तो बेसिकली जो भी ये इस तरह के फ़ोटो लगा रहे हैं वो सब फ़ोटो ना लगाएं। कई बार जो है इससे गलत ठेस लगती है और फैमिली मेम्बरों को भी बहुत बुरा लगता है। और दूसरा, गलत बात हम क्यों फैलाएं, और ख़ास तौर से वो भी बच्चों के बारे में। बच्चे तो सबके लिए एक जैसे होते हैं। आप ये देखिए कि किसी का भी बच्चा हो, आप एकदम उसको देखकर मुस्करा देते हैं। और बच्चा भी ऐसा होता है कि बच्चा ये सब चीज़ें नहीं देखता कौन पराया है कौन अपना है, तो वो भी उसी तरह का रिस्पॉन्स देता है। तो किसी के भी बच्चे के बारे में कोई इस तरह की बातें ना फैलाएं और ना ही इस तरह के फ़ोटोग्राफ और मीम और ये सब चीज़ें डालें जो किसी के फीलिंग्स को हर्ट करे। तो इस पॉडकास्ट को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। और एक बार फिर मैं कहूँगा कि सबको खुशियाँ बांटिए और सबको खुश रखिए और अपने रिश्तों की कदर कीजिए, क्योंकि ये रिश्ते ही हमको आगे ले जाते हैं। यही जीवन की सबसे पहली और आखिरी कुंजी है। पॉडकास्ट सुनने के लिए thank you, शुक्रिया और धन्यवाद।